एक छोटे से गाव में एक हंसमुख मचुवारा रहता था जिसका नाम रामू था। रामू का गाव एक खूबसूरत जील के किनारे बसा हुआ था। यह जील मचलियों से भरी हुई थी और गाव के लोग अपनी आजिविका के लिए इस पर निर्भर थे। रामू बचपन से ही मचलिया पकड़ने का शौकीन था और उसे मचलियों के बारे में बहुत ग्यान था। उसकी किस्से खानिया भी मचलियों के बारे में ही होती थी जिससे गाव के बच्चे और बुजुर्ब भी बहुत प्रभावित होते थे। रामु की एक छोटी सी बोट थी जिसे उसने खुद ही बनाया था. वह अपनी बोट को बहुत प्यार से सजाता था और उसे अपनी सपनों की नाव कहता था. रामु की यह बोट जील के उस हिस्से तक पहुँच सकती थी जहां और कोई नहीं जा सकता था. उसकी नाव पर एक छोटा सा जाल भी था, जिससे वह मचलिया पकड़ता था. रामु का एक सपना था कि वह एक दिन सबसे बड़ी मचली पकड़ेगा और उसे गाव के मेले में दिखाएगा. गाव में हर साल एक बड़ा मेला लगता था जहां विभिन प्रतियोगिताय होती थी और सबसे बड़ी मचली पकड़ने की प्रतियोगिता सबसे महत्वपूर्ण थी रामु हर साल इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेता था लेकिन अब तक वह सबसे बड़ी मचली नहीं पकड़ पाया था गाउ में एक कहानी बहुत मशूर थी कि जील के गहरे पानी में एक विशाल मचली रहती है इस मचली को किसी ने आज तक नहीं देखा था लेकिन उसके बारे में बहुत से किस से सुनाए जाते थे कहा जाता था कि अगर कोई इस मचली को पकड़ ले तो उसकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी रामु ने भी इस कहानी को कई बार सुना था और वह इस विशाल मचली को पकड़ने का सपना देखता था एक दिन रामू ने तय किया कि वह इस बार मचली पकड़ने की प्रतियोगिता में सबसे बड़ी मचली जरूर पकड़ेगा उसने अपनी बोट और जाल की अच्छे से मरम्मत की और अपने साथ कुछ जरूरी सामान जैसे खाना, पानी और एक टॉर्च भी ले लिया रामू ने अपने दोस्तों और परिवार से विदाली और जील के गहरे पानी की ओर निकल पड़ा जील के पानी में रामू की बोट धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी वह बहुत ध्यान से हर जगह देख रहा था कि कहीं उसे बड़ी मचली का कोई सुराग मिले अचानक उसे कुछ हलचल महसूस हुई उसने देखा कि पानी में कुछ बड़ा हिल रहा है रामू ने तुरंट अपना जाल फेंका और बड़ी उच्सुकता से इंतजार करने लगा कुछ देर बाद रामू को अपने जाल में कुछ भारी महसूस हुआ उसने धीरे धीरे जाल को खीचा और देखा कि उसमें एक विशाल मचली फंसी हुई थी उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा उसने तुरंट मचली को अपनी बोट में रखा और वापस गाव की ओर चल पड़ा जब रामू गाव पहुचा तो सभी लोग उसकी बोट के चारों और जमा हो गए हर कोई उस विशाल मचली को देखना चाहता था रामू ने मचली को सभी को दिखाया और गाव के मेले में ले गया वहाँ उसने मचली को प्रतियोगिता में प्रस्तुत किया और उसे पहला इनाम मिला गाव के बुज़ुर्गों ने रामू को बधाई दी और कहा कि उसने सच में विशाल मचली पकड़ कर दिखा दिया अब उसकी सारी इच्छाएं पूरी होंगी रामू ने अपनी इच्छाओं के बारे में सोचा और सबसे पहले उसने अपने गाव के लोगों के लिए एक बड़ा तालाब बनाने की सोची जहां सभी लोग आराम से मचलिया पकड़ सकें उसने अपने इनाम की राशी से तालाब बनवाया और सभी गाउं वालों के लिए एक अच्छा जीवन सुनिश्चित किया रामू की यह कहानी पूरे गाउं में मशहूर हो गई और लोग उसकी मिसाल देने लगे उसकी मेहंत और संकल्प ने उसे उसकी मनजिल तक पहुँचाया रामू ने अपनी जिन्दगी खुशहाल और संतोशपूर्ण तरीके से बिताई और उसके गाउं के लोग हमेशा उसके आभारी रहे इस तरह रामू की मचली की कहानी गाउं के बच्चों को प्रेणा देती रही और सभी ने यह सीखा की मेहंत और संकल्प से किसी भी सपने को साकार किया जा सकता है